एक ब्यूटी क्वीन, एक फरेबी आशिक और कोर्ट का कटघरा, जब महाठग सुकेश का जैकलीन से हुआ सामना। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Trigger Newz. अदालत में केस तो एक ही था, मगर दोनों के एक साथ मौजूद होने की वजह दो थी। सुकेश की रेगुलर पेशी थी, जबकि jacqueline fernandez को शूटिंग के सिलसिले में विदेश जाना है, तो वो विदेश जाने की इजाजत लेने अदालत आई थी। एक ही अदालत में एक ही कटघरे के करीब एक साथ एक हीरोइन और एक विलन दोनों खड़े थे। दोनों बेशक एक दूसरे को पहले से जानते थे, मगर कोर्ट में दोनों खामोश थे। ना हीरोइन ने कोई इशारा किया और ना ही विलन ने कुछ कहा। हम बात कर रहे हैं महाठग sukesh chandrashekhar और बॉलीवुड अभिनेत्री jacqueline fernandez की, जिनका आमना सामना कई दिनों बाद अदालत में हुआ और दोनों ही एक दूसरे से अनजान दिख रहे थे। कोर्ट नंबर 39 में मुलजिमों के कटघरे के ठीक करीब आगे की तरफ jacqueline fernandez खड़ी थी, जबकि जैकलीन के ठीक पीछे sukesh chandrashekhar. दोनों के बीच तीसरा कोई भी नहीं था। फासला एक फीट से भी कम था। अगले 45 मिनट्स तक दोनों यूं ही अदालत में एक दूसरे के इतने करीब खड़े रहे। इस दौरान कई बार दोनों की नजरें मिली पर जुबान खामोश थी। जैकलीन और सुकेश एक लंबे अरसे के बाद एक दूसरे से यूं मिल रहे थे, पर दोनों को पता था कि दोनों पर पूरी अदालत की नजरें लगी हैं। इस बात का दोनों ख्याल भी रख रहे थे। इसके बाद अदालत की कार्रवाई शुरू होती है। हालांकि केस तो एक ही था, मगर दोनों के एक साथ मौजूद होने की वजह दो थी। सुकेश की रेगुलर पेशी थी, जबकि jacqueline fernandez को शूटिंग के सिलसिले में विदेश जाना है। वो विदेश जाने की इजाजत लेने अदालत आई थी। वजह ये कि वो ठगी के मामले में सुकेश के साथ सह आरोपी हैं। अब अदालत की कार्रवाई शुरू होती है, मगर वहां जैकलीन या सुकेश को नहीं बोलना था, बल्कि उनके वकीलों को बोलना था। प्रवर्तन निदेशालय के वकील ने शुरुआत सुकेश की ठगी की पुरानी कहानी से की और कहानी की शुरुआत तिहाड़ में मिले सुकेश के मोबाइल से की, जिससे उसकी ठगी के किस्से आम हुए थे। प्रवर्तन निदेशालय की ओर से सुकेश पर कई इल्जाम लगाए गए। पब्लिक प्रोसिक्यूटर कोर्ट में पुरानी कहानी दोहरा रहे थे। उन्होंने बताया कि सुकेश के पास से जेल में कई मोबाइल फोन मिले थे। सुकेश ने 200 करोड़ की ठगी के मामले में पहला फोन लैंडलाइन से किया था। ईडी ने बताया कि सुकेश ने एक कंपनी के प्रमोटर की बीवी आदिति सिंह से 57 करोड़ रुपए लेने की बात कबूल की थी, लेकिन जब जांच हुई तो पुलिस ने पाया कि उसने 57 नहीं 80 करोड़ रुपए लिए थे और इन्हीं रुपयों से उसने कई लग्जरी गाड़ियां, तोहफे और दूसरी ऐशो आराम की चीजें खरीदी।
ईडी ने कोर्ट को बताया कि सुकेश ने पूछताछ में तिहाड़ के डीजी रहे संदीप गोयल को 5 करोड़ रुपए की बात कबूली है। साथ ही एक और अधिकारी बी मोहन राज को इन्वेस्टमेंट के लिए 9 करोड़ रुपए देने की बात भी कही है। ईडी ने इन्हीं ठगी के रुपयों से मोहन राज के लिए गाड़ी खरीदने का आरोप भी सुकेश पर लगाया। पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने चार्जशीट का हिस्सा पढ़ते हुए कोर्ट को बताया कि यूनिटेक के प्रमोटर संजय चंद्रा के जरिए sukesh chandrasekhar की मुलाकात दीपक रामनानी से हुई थी और दीपक रामनानी के जरिए सुकेश ने आदिति सिंह से 57 करोड़ रुपए झटक लिए थे। सुकेश और जैकलीन के वकीलों की मांग पर कोर्ट ने ईडी को उन आरोपों पर शॉर्ट नोट बनाकर कोर्ट के सामने पेश करने का हुक्म दिया, जिन आरोपों के सबूत ईडी के पास मौजूद हैं। इसके साथ ही कोर्ट ने सभी पक्षों से अपना जवाब लिखित में दाखिल कराने का हुक्म दिया। सुकेश से जैकलीन की मुलाकात करवाने वाली इवेंट मैनेजर पिंकी ईरानी के मोबाइल फोन की फोरेंसिक रिपोर्ट के अब तक जमा ना होने का जिक्र भी अदालत में हुआ। इस मामले में वॉइस सैंपल की रिपोर्ट भी अब तक नहीं आने की बात कही गई। लेकिन मंगलवार को हुई कोर्ट की कार्रवाई में जो सबसे अहम बात रही वो थी सुकेश और उसकी बीवी लीना मारिया पॉल की Lamborghini, Rolls Royce, Mercedes, Audi और BMW जैसी 26 कारों को ईडी के हवाले किए जाने की बात। असल में ईडी ने इन कारों को ठगी के पैसों से खरीदे जाने की बात कहते हुए इन्हें फौरन जब्त करने की जरूरत बताई थी, जिस पर कोर्ट ने हामी भर दी। ईडी को इन कारों को जब्त करने की इजाजत मिल गई। इस बीच कोर्ट में jacqueline fernandez पेश हुई। उन्होंने अदालत से 23 दिसंबर 2022 से 5 जनवरी 2023 तक के लिए विदेश जाने की इजाजत मांगी और जैकलीन की इस अर्जी पर कोर्ट ने सुनवाई के लिए 22 दिसंबर की तारीख तय कर दी। तो आपकी इस पर क्या राय है, हमें बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में और हमारे चैनल Trigger Newz को सब्सक्राइब करना ना भूलें।